हरे कृष्णा सभी को, आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम इस ब्यूटीफुल सी 5 layer Dress को रेडी करेंगे। इसके लिए मैंने ली है यहाँ पे मीशो की साड़ी, जो कि यहाँ पे टोटल 6 मीटर है क्योंकि ब्लाउज सेम था। लाइनिंग के लिए मैंने क्रेप का फैब्रिक लिया है जो कि यहाँ पे पौने तीन इंच है। अब यहाँ पे सबसे पहले हम इसको पैटर्न के थ्रू समझते हैं। तो ये जो है मैंने यहाँ पे इसका रफली जो है पैटर्न ड्रॉ कर लिया है कि हम इस Dress को कैसे रेडी करेंगे। तो इस Dress में अगर हम मेनली बात करें तो हम यहाँ पे कट करेंगे टॉप पार्ट, उसके बाद हम यहाँ पे कट करेंगे बॉटम एंड यहाँ पर हमारी स्लीव्स रहेंगी। तो बेसिकली हम ये तीन पार्ट जो है कट करने वाले हैं, मतलब जो मेन मेन है इस Dress में। टॉप पार्ट की जो यहाँ पे लेंथ रहेगी वो यहाँ पे रहेगी साढ़े तेरह इंच रेडी एंड बॉटम की जो रेडी लेंथ है वो है साढ़े सैंतीस इंच, यानी कि टोटल Dress की जो लेंथ है वो है यहाँ पे फिफ्टी वन इंच। ठीक है, अब यहाँ पे जो हमारा बॉटम है इसको हमने फाइव पार्ट में डिवाइड किया है। यहाँ पे मैं साइड में आपको शो कर रही हूँ। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से फाइव पार्ट में हमें जो है इसको कट करना है। अब फाइव पार्ट में कट करने के लिए हमें करना क्या है, जो हमारी यहाँ पे बॉटम की लेंथ है टोटल जो कि है साढ़े सैंतीस इंच, इसको हम फाइव से डिवाइड करेंगे क्योंकि हम जो है इसे फाइव पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। अगर आप यहाँ पे सिक्स लेयर का बनाएंगे तो आप सिक्स से डिवाइड कीजिए, सेवन का बनाए तो सेवन से डिवाइड कीजिए। ठीक है, तो इस तरीके से हमारे यहाँ पे क्या है साढ़े सैंतीस इंच है, तो मैंने फाइव से डिवाइड किया तो यहाँ पे आया है सेवन पॉइंट फाइव इंच। तो ये साढ़े सात इंच जो है यहाँ पे ये बिना मार्जिन के है। अभी हमने इसमें एक इंच मार्जिन भी ऐड करना है। तो यहाँ पे एक लेयर की टोटल लेंथ आएगी एट पॉइंट फाइव यानी साढ़े आठ इंच। ठीक है, हमने केवल क्या किया, टोटल जो हमारी बॉटम की लेंथ है उसको हमने डिवाइड किया फाइव से, जितनी हमारी लेयर है। ठीक है, उसके बाद जो है हमारा आया यहाँ पे सेवन पॉइंट फाइव इंच, जिसमें हमने एक इंच मार्जिन का प्लस किया। टोटल हमारी लेयर की लेंथ आई है एट पॉइंट फाइव यानी साढ़े आठ इंच। तो इस तरीके से हमने जो है यहाँ पे लेयर की लेंथ निकाली। अब इसके बाद जो है यहाँ पे बात आती है कि हम यहाँ पे घेर जो हम ऐड करेंगे वो हम कितना फैब्रिक लें, यानी कि इसकी चौड़ाई कितनी लें। तो ये डिपेंड करता है आपको कितना घेर चाहिए। मिनिमम जो है आपको अगर घेर चाहिए नॉर्मली तो मैं यहाँ पे जो फर्स्ट लेयर लूँगी उसका हाफ जो है मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा लूँगी सेकंड वाली लेयर में। इसी प्रोसेस को मैं फॉलो करने वाली हूँ। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अब इसकी हम करते हैं कटिंग अपने फैब्रिक पे। तो ये जो है ये हमारी साड़ी है। तो सबसे पहले हम बॉटम को कट करेंगे। तो यहाँ पे जो साड़ी है इसमें से हम यहाँ पे टॉप पार्ट के लिए फैब्रिक निकाल देंगे और जो हमारा ब्लाउज का पीस था वहाँ से हम स्लीव्स को निकालेंगे। टॉप पार्ट का फैब्रिक निकालने के बाद पूरी जो साड़ी है इसको मैंने फोर फोल्ड करके बिछा लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है फोर फोल्ड है।
अब इस पूरे फैब्रिक से हम केवल बॉटम के लिए निकालेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो अर्ज है यहाँ पे वो साढ़े बयालीस इंच है एंड यहाँ पे जो लेंथ है वो यहाँ पे फोर्टी सिक्स इंच है। साइड में जो यहाँ पे एक्स्ट्रा फैब्रिक था वो मैंने यहाँ पे निकाल दिया है। एंड यहाँ पर हमने लेयर के लिए मेज़र किया था साढ़े आठ इंच विद मार्जिन। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे साढ़े आठ इंच पे मार्किंग कर लूँगी। तो यहाँ पर जो है मैंने साढ़े आठ इंच पे मार्किंग की है, तो टोटल जो पट्टियाँ निकलेंगी वो यहाँ पे पाँच निकल रही हैं। तो यहाँ पर जो है साढ़े बयालीस इंच की हमारे पास पाँच पट्टियाँ निकल जाएंगी, जो कि ये फोर फोल्ड में है, ठीक है। अब यहाँ पे जो मैंने साढ़े आठ इंच पे मार्किंग की थी, इन सभी मार्किंग को मैंने इस तरीके से स्ट्रेट कर लिया है। अब जो मैंने यहाँ पे लाइन ड्रॉ की है, अब इन्हीं के ऊपर हम इनको कट कर लेंगे। तो इस तरीके से हमने बॉटम के लिए ये पट्टियाँ कट कर ली हैं। अब जो है मैं इन पट्टियों को यहाँ पे सेट करूँगी कि मुझे फर्स्ट लेयर में कितना फैब्रिक चाहिए एंड सेकंड लेयर में। तो ये जो है मैंने अपने अकॉर्डिंग सेट किया है, आप जितना फ्लेयर रखना चाहते हैं उस अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। फर्स्ट लेयर जो है मैंने यहाँ पे फोर फोल्ड में रखी है ट्वेंटी टू के आसपास, और इस तरीके से जो है मैंने ट्वेंटी टू का हाफ जो है सेकेंड लेयर में बढ़ाया है। इसी तरीके से हमने सारी पट्टियाँ जो हैं वो कट कर ली हैं। अब हम यहाँ पे बॉटम में लाइनिंग यूज़ करने वाले हैं। तो ये मैंने क्रेप का फैब्रिक लिया है जो कि यहाँ पे है सवा दो मीटर के आसपास। बाकी का फैब्रिक मैंने यहाँ पे निकाल दिया था जो कि हमारा टॉप पार्ट में यूज़ होगा। फैब्रिक को मैंने यहाँ पे इस तरीके से डबल फोल्ड किया है। फोल्डेड कॉर्नर को उठा के दूसरे कॉर्नर पे रखा है एंड ट्रायंगल शेप बना लिया है। अब हम यहाँ पे ऊपर वाले कॉर्नर पे मार्किंग करेंगे कमर की। तो हमें यहाँ पे कमर का फोर पार्ट लेना है। कमर ट्वेंटी एट है, फोर पार्ट आएगा यहाँ पे सेवन इंच। एक इंच हमने मार्जिन लेते हुए इसको मार्किंग की है। अब यहाँ पे मैंने जो है इस तरीके से मार्किंग कर ली थी। ऊपर की साइड से अब हम मेज़र करेंगे जिससे कि ये पूरी गोलाई सेम मेज़रमेंट के साथ आए। तो हमने ऊपर से पूरी गोलाई में टेन इंच पे मार्क किया है और कमर हमने यहाँ पे रखी है आठ इंच की। अब हम यहाँ पे टोटल लेंथ जितनी हमें रखनी है बॉटम की वो हम यहाँ पे मेज़र करेंगे। तो मेनली जो हमारी बॉटम की लेंथ है वो है साढ़े सैंतीस इंच, बट हम लाइनिंग की जो लेंथ है वो हम कम रखेंगे। तो मैंने यहाँ पे लेंथ रखी है इसकी थर्टी फाइव इंच यानी पैंतीस इंच रखी है और इसमें एक इंच हमारा मार्जिन भी चला जाएगा, तो रेडी हमारा यहाँ पे थर्टी फोर आएगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लगभग ये तीन साढ़े तीन के आसपास इसको ऊंचा रखा है। अब सिंपली जो हमने मार्किंग की है वो हम कटिंग कर लेंगे इस पर। तो सबसे पहले मैंने कमर की कट की थी मार्किंग को, उसके बाद जो हमारी लेंथ की मार्किंग थी उसको कट कर लिया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं साइड में हमारा जॉइंट आया है, तो जो बचा हुआ फैब्रिक है इसको हमें पलट के इस तरीके से सेट करना है।
एंड इसको हम इसी शेप में जो है यहाँ पे कट कर लेंगे। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे बॉटम की कटिंग कर ली। I hope आपको समझ आया होगा। अब जो हमारा यहाँ पे ब्लाउज का फैब्रिक था वहाँ से मैं स्लीव्स को निकालने वाली हूँ। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे फैब्रिक को पहले डबल फोल्ड किया है एंड इसके बाद जो है हम एक और फोल्ड लेंगे। तो ये हमने फोर फोल्ड करके रखा है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें इसकी यहाँ पे चौड़ाई की, तो ये जो है यहाँ पे दस इंच के आसपास है। एंड यहाँ पे जो मैंने लेंथ ली है ये है थर्टी वन यानी कि इकतीस इंच है। अब इसमें से क्या है, ऊपर की साइड से हम बारह इंच पे मार्किंग करेंगे, जितना आपने एक्स्ट्रा लेना हो। तो मैंने यहाँ पे जो है क्राउल बनाने के लिए बारह इंच एक्स्ट्रा लिया था, तो वो मैंने बारह इंच पे मार्किंग करके इस फैब्रिक को हम स्ट्रेट कर लेंगे। अब यहाँ से जैसे हम नॉर्मल स्लीव्स की कटिंग करते हैं वैसे ही हम यहाँ पे कटिंग कर लेंगे इसकी। एंड यहाँ पर जो हमारी इसकी फिटिंग है वो यहाँ पे एट इंच की है, तो मैंने यहाँ पे एट इंच पे मार्किंग कर ली है। एंड यहाँ पे जैसे हम नॉर्मल स्लीव्स में शेप देते हैं वैसे ही हमें यहाँ पे शेप दे देना है। तो अभी तक हमने केवल ऊपर की साइड बारह इंच का जो फैब्रिक है वो एक्स्ट्रा लिया है। नीचे का जो फैब्रिक है हमारा वो हमने जैसे हम नॉर्मल कटिंग करते हैं स्लीव्स की वैसे कटिंग की है। नीचे का जो हमारे यहाँ पे गोलाई है वो पाँच इंच है डबल में, तो मैंने यहाँ पे मेज़र कर लिया है। अब यहाँ पर हमने जो है ऊपर की साइड ढाई इंच पे मेज़र किया है एंड इस तरीके से हम जो है यहाँ पे शेप ड्रॉ करेंगे। I hope आपको दिख रहा होगा, चौक थोड़ी सी हल्की हो रही है क्योंकि नेट का फैब्रिक है। तो मैंने यहाँ पे जो है इस तरीके से एक और जो है हमने शेप दिया है स्लीव्स का, जो कि मैंने ऊपर से ढाई इंच पे मार्किंग पे किया था, ठीक है। अब इस तरीके से शेप दे के हमने जो है यहाँ पे इसी शेप पे कटिंग कर ली है। I hope आपको समझ आ गया होगा कि किस तरीके से हमने इसकी कटिंग की। अब यहाँ पर जो है इस तरीके से हमें जो है क्रॉल बनाना है यहाँ पे, तो मैं जो है इस तरीके से प्लेट डालूंगी एंड यहाँ पर मैं पिन से जो है इसको सिक्योर कर दूँगी। तो टोटल जो है मैं यहाँ पे सिक्स प्लेट डालने वाली हूँ। मतलब आपको इस तरीके से प्लेट डालनी है जो आपकी आर्म होल की यहाँ पे गोलाई है उस शेप में ये आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपको और भी ज़्यादा यहाँ पे क्राउल चाहिए तो आप इसको और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। मैंने बारह इंच लिया है, आप तेरह, चौदह, पंद्रह ले सकते हैं। और बाद में जो है इसी तरीके से आपको प्लेट डाल के उसको सेट करना है। तो हमने जो है एक साइड यहाँ पे छः प्लेट डाली हैं। अब सेम इसी तरीके से दूसरी वाली साइड भी हम यहाँ पे छः प्लेट डालें। तो इस तरीके से दूसरी साइड भी प्लेट डाल के हमने इस तरीके से स्लीव्स को रेडी कर लिया है। नीचे साइड से स्लीव्स को फोल्ड करेंगे। अब हम यहाँ पे करेंगे टॉप पार्ट की कटिंग। तो यहाँ पर हमने लाइनिंग का फैब्रिक लिया है जिसकी लेंथ यहाँ पे साढ़े चौदह इंच है एंड इस साइड से ये साढ़े ग्यारह इंच है। सबसे पहले हम यहाँ पे शोल्डर मेज़र करेंगे। शोल्डर यहाँ पर है साढ़े छः इंच के। इस तरीके से हमने साढ़े छः इंच पे मार्क किया है। यहाँ पर हम आर्म होल मार्क करेंगे सेवन इंच।
दूसरी साइड भी सेवन इंच पे मार्क करेंगे एंड इन लाइनों को स्ट्रेट करेंगे। शोल्डर वाली साइड से हाफ इंच डाउन कर देंगे तो यहाँ पर हमारे शोल्डर साढ़े छः इंच रह जाएंगे। आर्म होल की गोलाई के लिए हमने बैक के लिए मेज़र किया है डेढ़ इंच एंड फ्रेंच कर्व की हेल्प से हम इसको शेप देंगे। आप फ्री हैंड से भी इसको शेप दे सकते हैं। इसके बाद हाफ इंच अंदर हम मार्किंग करेंगे जो कि हमारी होगी फ्रंट आर्म होल की। यहाँ पर हम चेस्ट का मेज़रमेंट लेंगे। चेस्ट राउंड यहाँ पर है थर्टी फोर, जिसको हम चार से भाग करेंगे तो यहाँ पर आएगा साढ़े आठ इंच। दो इंच हमने यहाँ पे मार्जिन लिया है। अब यहाँ पर हमें कमर की गोलाई लेनी है। कमर गोलाई है यहाँ पर ट्वेंटी एट यानी अट्ठाईस इंच। फोर पार्ट हमने लिया है सेवन इंच। एक इंच हमने यहाँ पे प्लेट के लिए लिया है और दो इंच हमने यहाँ पे लिया है मार्जिन के तौर पे। अब इस तरीके से फिटिंग और मार्जिन लाइन को मिला लेंगे। अब यहाँ पर जो है हमें बाहर वाली मार्किंग पे कटिंग कर लेनी है। अब यहाँ पर जो हमने साड़ी से टॉप पार्ट के लिए फैब्रिक निकाला था उसको मैंने फोर फोल्ड करके लिया है एंड लाइनिंग को इसके ऊपर रख के फ्रंट और बैक पार्ट की मेन फैब्रिक पे कटिंग करेंगे। अब नीचे साइड से यहाँ पे मैं हाफ इंच पे मार्क कर रही हूँ एंड हल्का सा राउंड शेप देते हुए हम यहाँ पे शेप देंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। इससे फिटिंग हमारी अच्छी आती है। तो ये हमने यहाँ पे टॉप पार्ट की कटिंग की। अब हम यहाँ पे ऊपर साइड से मेज़र करेंगे नाइन इंच यानी कि नौ इंच। इस साइड से हमें मेज़र करना है यहाँ पे चार इंच एंड नीचे की साइड हम यहाँ पे इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ करेंगे। अब जितना आपने प्लेट के लिए एक्स्ट्रा लिया हो उतना आपको यहाँ पे मेज़र करना है। मैंने वन इंच लिया था तो हाफ हाफ इंच मेज़र कर लिया। आर्म होल वाली साइड से ऊपर से साढ़े चार इंच पे मैंने मेज़र किया है एंड यहाँ पर हमने इस तरीके से इसको शेप दिया है। तो ये हमने प्रिंसेस कटिंग के लिए मार्किंग कर ली है। अब जो है हम यहाँ पे करेंगे इसकी कटिंग। तो यहाँ पर मैंने बैक वाला पार्ट जो है वो हटा दिया है। सबसे पहले हमने यहाँ पे आर्म होल की कटिंग की थी जो कि हमने हाफ इंच अंदर ली थी। उसके बाद जो अभी हमने प्रिंसेस कटिंग की मार्किंग की थी उसको भी अब हम कट कर देंगे। तो ये हमारी कटिंग कंप्लीट होती है। अब यहाँ पर हम ऊपर की साइड से मेज़र करेंगे साढ़े पाँच इंच। तो यहाँ पर जो है फ्रंट में मैं इस तरीके से कट लगाने वाली हूँ। ऊपर की साइड हम लाइनिंग यूज़ नहीं करेंगे। एंड इस साइड से मैंने लिया है यहाँ पे डेढ़ इंच। एंड यहाँ पर जो है हम स्वीट हार्ट नेक जो है इस तरीके से शेप देंगे उसका। एंड इसको जो है अब हम कट करके निकाल देंगे। एंड जो हम कटिंग कर रहे हैं इसको अभी हम संभाल के रखेंगे। तो ये हमारी कटिंग कंप्लीट हुई फ्रंट पार्ट की। अभी हमने लिया है बैक वाला पार्ट। इसकी हमने नेक की विड्थ रखी है थ्री पॉइंट वन इंच। लेंथ हम रखेंगे यहाँ पर साढ़े तीन इंच। एंड इस तरीके से हम यहाँ पे राउंड शेप देंगे एंड सिंपली इसकी कटिंग कर लेंगे। तो मैंने ये सिंपल रखा है बैक में, आप कोई डिज़ाइन डाल सकते हैं। तो ये हमारी कटिंग कंप्लीट हुई। अब इसकी स्टिचिंग करते हैं। स्टिचिंग में सबसे पहले हम बॉटम को रेडी करेंगे। तो बॉटम में हमने यहाँ पर जो है लाइनिंग का फैब्रिक कट किया है अम्ब्रेला कटिंग में, और यहाँ पे जो हमारा मेन फैब्रिक है उसको हमने इस तरीके से पट्टियाँ कट की हैं क्योंकि हमें फाइव लेयर्स रेडी करनी है। सबसे पहले रेडी करेंगे हमारी फर्स्ट लेयर को। फर्स्ट लेयर जो है यहाँ पे इसकी लेंथ हमारी वही साढ़े आठ इंच है। चौड़ाई की बात करें तो मैंने यहाँ पे लिया है अस्सी इंच के आसपास।
अब यहाँ पर इस तरीके से हमें इसमें छोटी छोटी प्लेट्स डालनी है और इसको जो है हमें यहाँ पे कमर के साइज़ का करना है। तो कमर का जो साइज़ है वो है यहाँ पे 28 इंच, मार्जिन मिला के जो है वो 32 हो जाएगा। तो हम जो है यहाँ पे इसको रेडी रखेंगे 32 इंच। तो ये हमने इस तरीके से फर्स्ट लेयर को रेडी कर लिया। अब हम रेडी करेंगे इसके नीचे वाली लेयर यानी कि सेकंड लेयर को। तो फर्स्ट लेयर को इस तरीके से हमें रखना है सीधा करके एंड जो दूसरी वाली पट्टी है साढ़े आठ इंच की उसको हम इसके ऊपर रखेंगे एंड प्लेट डालेंगे इसमें हम छोटी छोटी और उसको सेट करेंगे। सेकंड वाली जो लेयर है उसकी लेंथ वही सेम रहेगी साढ़े आठ इंच एंड इसकी चौड़ाई की बात करें तो जो फर्स्ट लेयर की चौड़ाई है उसमें मैंने चालीस प्लस किया है। तो इस तरीके से जो सेकंड लेयर है उसकी यहाँ पे चौड़ाई है 120 इंच। अब इसमें यहाँ पर हम इस तरीके से छोटी छोटी प्लेट्स डाल के इसको सेट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें जो है उसी हिसाब से प्लेट्स डालनी है जिस हिसाब से हमने फैब्रिक लिया है। तो इस तरीके से जो है ये हमारी सेकंड लेयर अटैच हो जाएगी। सेकंड लेयर को अटैच करने के बाद हमने इसी तरीके से जो हमारी थर्ड लेयर है उसको भी अटैच किया है। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। और थर्ड लेयर में भी मैंने चालीस प्लस कर दिया है। एंड यहाँ पर जो है इस तरीके से हमारी चार जो लेयर हैं यहाँ पे रेडी हो चुकी हैं। अब लास्ट वाली जो लेयर है उसको भी हम कंप्लीट करते हैं। अब यहाँ पर जो हमारी बॉटम की लाइनिंग है उसको मैंने रेडी कर लिया है, जो यहाँ पे जॉइंट आया था उसको लगाकर। अब जो है हमारा मेन फैब्रिक उसको हमें लाइनिंग से अटैच करना है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे लाइनिंग को पूरा फैला के रखा है। एंड अभी जो हमने लेयर वाला स्कर्ट रेडी किया था उसको अब हम इसके ऊपर इस तरीके से फैला के रखेंगे। कमर वाली साइड से बिल्कुल बराबर रखेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पर हमें कमर वाली साइड से सिलाई लगा के इसको अटैच करना है। तो यहाँ पर केवल हम कमर से इसको ज्वाइन करेंगे, बाकी पूरा ओपन रहेगा। तो इस तरीके से हम जो है पूरे में सिलाई लगा के इसको अटैच कर लेंगे कमर से। तो यहाँ पर जो है हमारा बॉटम रेडी हो चुका है। अब हम करेंगे यहाँ पे टॉप पार्ट को। तो टॉप पार्ट पे हमने इस तरीके से प्रिंसेस कटिंग की थी, तो हमने यहाँ पे लाइनिंग को मेन फैब्रिक से अटैच कर लिया है पहले। अब यहाँ पर जो दोनों साइड वाले पार्ट हैं इसको हम सेंटर वाले पार्ट से अटैच करेंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से सेंटर पार्ट को सीधा रखेंगे और यहाँ पर दूसरे वाले पार्ट को उल्टा रखकर इसको अटैच करेंगे। सेम इसी तरीके से दूसरी वाली साइड जो है उस साइड भी हमें इसी प्रोसेस को फॉलो करके इसको भी अटैच कर लेना है। तो ये जो है इस तरीके से हमारा दूसरा वाला पार्ट भी यहाँ पे अटैच हो जाएगा। तो ये हमारा जो है यहाँ पर प्रिंसेस जो कटिंग हमने की थी वो हमारी अटैच हो चुकी है। अब जो है हमारे ऊपर की साइड जो हमने नेक का शेप दिया है उसी शेप में मैंने ये पट्टी कट की है, जिसको मैंने यहाँ पे फैब्रिक पे फिक्स कर लिया है। अब इसके ऊपर हमें इस तरीके से इसको सेट करना है और इसी शेप में हमें सिलाई लगा के इसको अटैच कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर इसे पट्टी केवल सादा पट्टी से भी इसको रेडी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा ये हार्ड रहे इस वजह से मैंने पेस्टिंग पेपर यूज़ किया है। अब इस तरीके से हमने छोटे छोटे कट लगा लिए हैं। अब इसको रॉन्ग साइड के लिए फोल्ड कर देंगे।
एंड यहाँ पर मैं जो है दो सिलाई लगा के इसको मैंने फिक्स किया है। आप चाहे तो तुरपन से भी कर सकते हैं। अब ये मैंने नेट का फैब्रिक लिया है जो कि डबल फोल्ड है। अब जो हमने कटिंग की थी, मैंने आपसे कहा था कि इसको संभाल के रखेंगे, तो वही वाली कटिंग मैंने यहाँ पे ले ली है। और जो ये कटिंग का शेप है, इसी शेप में पहले हमें ड्रॉ कर लेना है इसको। अब इसको मैंने यहाँ पे लगभग एक इंच मार्जिन लेते हुए कट किया है नीचे साइड से, ठीक है। अब इसको हम इस तरीके से ओपन करेंगे और जो अभी हमने यहाँ पे फ्रंट पार्ट रेडी किया था, अब इसको हम यहाँ पे सेट करेंगे। जितना हमने कट किया था उतने पर ही हमें यहाँ पे सेट करना है। अब जो मार्किंग की थी उसी मार्किंग को मिलाते हुए हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे, जिससे कि हमारा फैब्रिक जो है ऊपर की साइड ज़्यादा ना हो जाए। जितना हमने कट किया था उतना ही जो है हमारा फैब्रिक यहाँ पे जॉइंट रहेगा इस तरीके से। अब यहाँ पर इसको हमने डबल फोल्ड किया है एंड यहाँ पर हमने नेक की विड्थ रखी है लगभग 3.2 इंच, लेंथ हमने रखी है यहाँ पे साढ़े तीन इंच एंड इस तरीके से हमने यहाँ पे राउंड शेप दिया है। एंड इसके बाद जो है मैंने इसको कट कर लिया है। तो ये हमने इस तरीके से फ्रंट में राउंड शेप दिया है एंड इसको मैंने इस तरीके से ओरेप शेप पट्टियाँ कट करके पाइपिंग को रेडी कर लिया है। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट रेडी हो गया। अब ये है हमारा बैक वाला पार्ट जिसमें मैंने पीछे साइड प्लेट डाल दी है एंड नेक जो है मैंने यहाँ पे लाइनिंग के साथ ही इसको रेडी किया है। अब इस तरीके से हमने यहाँ पे बैक वाले पार्ट को उल्टा करके रखना है और शोल्डर अटैच कर लेने हैं। शोल्डर अटैच करने के बाद हम इसको करेंगे सीधा। तो इस तरीके से हमने इसको सीधा कर लिया है। अब जो है हमें यहाँ पे स्लीव्स को अटैच करना है। तो जो हमने स्लीव्स रेडी की थी अब उनको हमें यहाँ पे अटैच कर लेना है। तो ये आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने स्लीव्स को रेडी कर लिया था। सबसे पहले हम यहाँ पे मेज़र कर लेंगे कि हमारी जो स्लीव्स हैं ये बड़ी तो नहीं है। तो यहाँ पर जो है बिल्कुल बराबर थी। अब सिंपली जैसे हम नॉर्मल स्लीव्स को अटैच करते हैं सेम वैसे ही हमें इसको अटैच कर लेना है, क्योंकि हमने इसमें जो है क्राउल वगैरह सब रेडी कर लिया है। यहाँ पर हमने स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अब इस तरीके से हम स्लीव्स को सीधा कर लेंगे। सेम इसी तरीके से हमें दूसरी वाली साइड की स्लीव्स जो है उसको भी अटैच कर लेना है। दोनों साइड की स्लीव्स अटैच होने के बाद अब हम इसकी करेंगे फिटिंग। तो यहाँ पर फिटिंग जो है हम स्लीव से स्टार्ट करेंगे एंड इसको पूरा नीचे तक लेके जाएंगे। तो मैंने जो कटिंग करते टाइम मार्किंग की थी फिटिंग की, मैंने उसी को डार्क कर लिया है एंड उसी मार्किंग पे मैंने यहाँ पे एक साइड की फिटिंग जो है उसको कंप्लीट कर दिया है। तो ये जो है हमें केवल अभी एक ही साइड की फिटिंग लगानी है, दूसरी वाली साइड की हम बॉटम को अटैच करेंगे उसके बाद लगाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इसको सीधा कर लिया है। अब जो हमने बॉटम को रेडी किया था उसको हम यहाँ पे रखेंगे एंड यहाँ पर सिंपली इस तरीके से कमर वाली साइड से हमें बॉटम को अटैच कर लेना है।
तो यहाँ पर जो है बॉटम को इस तरीके से हम अटैच करेंगे सिलाई लगा के। तो यहाँ पर मैंने टॉप पार्ट को नीचे रखा है एंड बॉटम को उल्टा करके रखा है एंड सिंपली कमर पर हम जो है हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाएंगे। कमर अटैच होने के बाद हम जो है साइड की सिलाई कंप्लीट करेंगे और ये रहेगा हमारा final look. I hope guys आज की वीडियो, आज की Dress आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई Dress के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।